हेलो स्टूडेंट्स, आप सभी को सुप्रभात, गुड मॉर्निंग, नमस्कार। बच्चों, इलेवेंथ Accountancy में हम जर्नल एंट्री पढ़ रहे हैं और जर्नल एंट्री में हमने अभी तक करीब तीन क्वेश्चन किए हैं। आज हम उसी कड़ी में आगे और क्वेश्चन करने वाले हैं। बच्चों, एवरीडे Chouhan Academy Khandwa पर इवनिंग में रात को आठ बजे ट्वेल्थ Accountancy की क्लास लगती है और सुबह आठ बजे इलेवेंथ Accountancy की क्लास रहती है। साथ में आप लोगों के लिए Chouhan Academy Khandwa का एक प्ले स्टोर पर ऐप है, Chouhan Academy KNW के नाम से। वहाँ से आप पीडीएफ नोट्स फ्री में ले सकते हैं। तो आप हमारे चैनल के साथ जुड़िए। जो बच्चा कोचिंग नहीं जा रहा है वो हमारे साथ जुड़ करके फ्री में स्टडी कर सकता है Accountancy, बिजनेस स्टडी इलेवन ट्वेल्थ दोनों की, और साथ में उसके जो पीडीएफ नोट्स हैं उन्हें उस ऐप के माध्यम से फ्री में मिलेंगे। तो आप हमारे साथ में जुड़िए, हमारे वीडियो देखिए, उन्हें लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए और उस ऐप के माध्यम से भी आप, आपको जो पीडीएफ नोट्स है वो मिल जाएंगे। स्टूडेंट्स, लास्ट ईयर भी मैंने साल भर पढ़ाया था। पिछले साल जो ब्लू, जो ब्लू प्रिंट आया था या प्रश्न बैंक आई थी, उस प्रश्न बैंक को पूरा सॉल्व करवाया था। तो हमारे जो ऑब्जेक्टिव है थर्टी टू नंबर के जो ऑब्जेक्टिव है, ट्वेल्थ क्लास में मैंने पूरे थर्टी टू नंबर के ऑब्जेक्टिव जो यूनिट वाइज प्रश्न बैंक के यूनिट वाइज करवाए थे, उसके सारे वीडियो Chouhan Academy Khandwa के ऐप पर प्ले लिस्ट में डले हुए हैं, आप वो सारे वीडियोस देख सकते हैं। साथ में जैसे कुछ बच्चे पूछते हैं कि सर शिवलाल की बुक से करवाइए, राठी की बुक से करवाइए, तो मैंने पहले साल, इसके पहले दो साल पहले भी शिवलाल की बुक से सारे क्वेश्चन करवा चुका हूँ, राठी की बुक से भी करवा चुका हूँ। तो जो बच्चों को देखना है उस बुक की जो क्वेश्चन देखना है तो वहाँ पर पुरानी हमारी प्लेलिस्ट डली हुई है, आप वहाँ से आप उन क्वेश्चंस को देख सकते हैं। ठीक है, वैसे भी यदि हमें तरीका मालूम हो तो आप कोई सी भी बुक का क्वेश्चन कर सकते हो। ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं हम। ये इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैं आप लोगों के लिए लेकर आ रहा हूँ और आज हम हमारी क्लास स्टार्ट करते हैं इलेवेंथ Accountancy में जर्नल एंट्री। बच्चों, जर्नल एंट्री अभी तक हमने जो साधारण जर्नल एंट्री है वो देख ली है। आज हम एक अलग क्वेश्चन पढ़ेंगे जो कि मिक्स एंट्री होगी, जिसको हम मिश्रण, मिश्रित प्रविष्टियां बोलते हैं हिंदी में। ठीक है, तो मिक्स जर्नल प्रविष्टि किस प्रकार से होती है? मिक्स जर्नल प्रविष्टि का मतलब ये होता है कि जैसे व्यापारी ने राम से माल खरीदा दस हजार रुपये का, ठीक है, और उसी समय उसी दिन दस हजार रुपये का श्याम से भी माल खरीदा। अब दो लोगों से उसने माल खरीदा है, तो दोनों कंडीशन में जब हम दोनों की प्रविष्टि करेंगे कि क्रय खाता डेबिट राम से, इसी प्रकार से क्रय खाता डेबिट श्याम से, क्रेडिट वाली एंट्री अलग-अलग है, लेकिन डेबिट में तो केवल एक ही खाता लिखा जा रहा है, क्रय खाता। इसका मतलब हम दोनों एंट्रियों को एक करके एक एंट्री बना सकते हैं, क्रय खाता डेबिट राम से और श्याम से, ठीक है। इसे मिश्रित प्रविष्टि कहा जाता है और इसी से रिलेटेड हम आज जर्नल प्रविष्टि करने वाले हैं, ठीक है, उसको समझ लेते हैं। निम्न व्यवहारों से जर्नल रोजनामचा बनाइए। भाई निम्न व्यवहारों से हमें जर्नल प्रविष्टि करना है, तो 2018 10 जनवरी 10 को सीमा ने बीस हजार रुपये रोकड़ और पचास हजार रुपये प्लांट से व्यवसाय प्रारंभ किया। स्टूडेंट्स, मैं पहले आप लोगों को बता चुका हूं कि व्यापारी जब भी व्यापार प्रारंभ करता है तो व्यापार को शुरू करने के लिए वह रोकड़, संपत्ति और माल मतलब स्टॉक, ये तीनों चीजें ला सकता है वो। और ये तीनों चीजें जब व्यापार को प्रारंभ करने के लिए लाएगा तो वो तीनों को जोड़ के हम क्या बोलेंगे कि ये पूंजी है। इसका मतलब जब वह रोकड़ लाता है तो रोकड़ खाता डेबिट पूंजी खाते से, ये होता है। इसी प्रकार से वह मस-, यदि मशीन संपत्ति ला रहा है तो संपत्ति खाता डेबिट पूंजी खाते से, और यदि वो माल लाता है तो स्टॉक या माल खाता डेबिट पूंजी खाते से, मतलब तीनों कंडीशन में पूंजी खाता क्रेडिट हो रहा है। तो यहाँ पर भी यदि वह रोकड़ और प्लांट लेकर के आ रहा है तो रोकड़ खाता डेबिट, प्लांट खाता डेबिट, और दोनों किस रूप में व्यापार में आ रहा है, पूंजी के रूप में आ रहा है, इसलिए पूंजी खाते से। मतलब यहाँ पर हमारे जो दो खाते कौन-कौन से प्रवाहित होंगे, एक तो डेबिट में, डेबिट में एक हम लिखने वाले हैं रोकड़ खाता लिखने वाले हैं, क्योंकि व्यापार के अंदर रोकड़ आ रही है, ठीक है। सेकंड खाता कौन सा आएगा, प्लांट या मशीनरी खाता, क्योंकि व्यापार के अंदर संपत्ति जब आती है तो डेबिट और जाती है तो क्रेडिट, ये वास्तविक खाते की विशेषता है। तो ये गोल्डन रूल है। तो प्लांट भी आ रहा है, रोकड़ भी आ रही है, इसलिए डेबिट। और ये दोनों किस रूप में व्यापार में आ रहे हैं, ये दोनों आ रहे हैं व्यापार को प्रारंभ करने के लिए, व्यापार को स्टार्ट करने के लिए, इसलिए ये पूंजी खाता क्रेडिट हो जाएगा इन दोनों को जोड़ के। बीस हजार और पचास हजार, सत्तर हजार रुपए पूंजी खाता क्रेडिट हो जाएगा। क्लियर? चलिए आगे बढ़ते हैं हम। आगे दिया है।
पंद्रह तारीख को आर्यन से माल खरीदा, आर्यन से माल खरीदा। इसके पहले वाले सवाल में मैंने आप लोगों को बताया था कि जब भी माल खरीदने की बात आएगी तो आप सीधा सीधा डेबिट क्या करेंगे, क्रय खाते को डेबिट कर देंगे। बस आपको कुछ सोचना नहीं। आपने जब भी माल खरीदा, उधार खरीदा हो चाहे नगद खरीदा हो, आप क्रय खाता डेबिट कर दो। आपने क्रय खाता डेबिट कर दिया, बस अब हम आ जाएंगे क्रेडिट पर। आपने कैसे खरीदा, नगद खरीदा तो रोकड़ आपके पास से जा रही है, रोकड़ खाता क्रेडिट हो गया। उधार खरीदा है, किससे खरीदा आपने, उधार के समय में आपने किससे खरीदा उसका नाम आपको लिखना पड़ेगा। किससे खरीदा, आर्यन से खरीदा, तो आर्यन क्या होगा, क्रेडिट होगा। मतलब ये दो खाते क्रेडिट हो जाएंगे, क्रय खाता डेबिट रोकड़ खाते से और आर्यन से। क्लियर। चलिए तीसरे नंबर पर हम चलते हैं। राजेश को माल बेचा। अभी मैंने बताया जैसे जब भी माल खरीदा जाएगा तो क्रय खाता डेबिट होगा, इसी प्रकार से आप जब भी बेचोगे, आपने माल बेचा मतलब आप विक्रय खाता क्रेडिट कर दोगे। आपको सबसे पहले विक्रय खाता क्रेडिट कर देना है। बस आपने माल बेचा, नगद बेचा तो आपको रोकड़ मिलेगी, रोकड़ आ रही है, रोकड़ खाता डेबिट। उधार बेचा है, उधार बेचने में जैसे मैंने यहाँ बताया था कि आपने उधार किसको बेचा उसका नाम देखो, राजेश को बेचा तो राजेश डेबिट हो जाएगा क्योंकि राजेश पाने वाला है, राजेश पाने वाला है। क्लियर। तो रोकड़ खाता डेबिट, राजेश डेबिट, विक्रय खाते से। क्लियर। इसके बाद हम चलते हैं, राजेश से नगद प्राप्त हुआ। फिर रोकड़ से रिलेटेड जब भी बात आएगी तो रोकड़ आएगी तो डेबिट और जाएगी तो क्रेडिट। आपको रोकड़ प्राप्त हुई, इसका मतलब आप डेबिट क्या करेंगे, आप रोकड़ खाता डेबिट करने वाले हैं। रोकड़ खाता आप डेबिट करेंगे क्योंकि आपको प्राप्त हुआ। अब यहाँ पर किससे प्राप्त हो रहा है, देने वाला कौन है, राजेश है, इसलिए क्रेडिट क्या हो जाएगा, राजेश क्रेडिट हो गया। रोकड़ खाता डेबिट राजेश से। लेकिन यहां पर एक बात है, आपने राजेश को माल नगद तो आपको मिल गया था, लेकिन उधार कितने का बेचा था, पंद्रह हजार का। राजेश आपको पंद्रह हजार रुपए देने वाला था, लेकिन उसने आपको चौदह हजार पांच सौ रुपए ही दिए। कैश आपको चौदह पांच सौ मिला, तो पांच सौ रुपये क्या है, यहाँ एक और खाता डेबिट होगा, कटौती खाता, डिस्काउंट खाता डेबिट होगा। रोकड़ खाता डेबिट, कटौती खाता डेबिट राजेश से।
क्योंकि आपने पंद्रह हजार का माल बेचा था, मिल रहे हैं रोकड़ के रूप में चौदह पाँच सौ, इसलिए डेबिट और क्रेडिट आपका दोनों बराबर नहीं हो रहा है, पाँच सौ का अंतर आ रहा है, इसलिए डेबिट में हम लिखेंगे कटौती या डिस्काउंट खाता डेबिट पाँच सौ रुपये। और ये डेबिट क्यों किया? क्योंकि कटौती एक प्रकार की आपके लिए हानि है, और हानि और व्यय ये नाम मात्र का खाते की श्रेणी में आते हैं, और नाम मात्र का खाता हमेशा व्यय और हानियां डेबिट होती है। क्लियर? इसके बाद में हम चलेंगे मिथिला मशीनरी से बीस हजार रुपये मूल्य की मशीनरी और दो हजार रुपये मूल्य के औजार खरीदे। भाई आपने क्या खरीदा? माल खरीदा क्या? यदि आप माल खरीदते तो क्रय खाता डेबिट होता। आप यहाँ संपत्ति खरीद रहे हैं तो आपके व्यापार में क्या आ रही है? मशीनरी आ रही है, तो मशीनरी खाता डेबिट। औजार आ रहे हैं, औजार खाता डेबिट। ठीक है, मशीनरी औजार ये डेबिट हो रहा है। और आपने यहाँ पर नाम आ रहा है, रोकड़ शब्द नहीं आ रहा है, इसका मतलब आपने किससे खरीदा? मिथिला मशीनरी से उधार खरीदा है, और इसीलिए हम क्रेडिट में क्या लिखेंगे? मिथिला मशीनरी खाता। मशीनरी खाता डेबिट, औजार खाता डेबिट, मिथिला मशीनरी से, ऐसा। ठीक है, क्योंकि ये आ रहा है, वस्तु आती है तो डेबिट, और आपके पास से जा कुछ नहीं रहा क्योंकि आपने उधार खरीदा। जब भी आप उधार खरीदेंगे तो सामने वाला लेनदार हुआ, मतलब उसका नाम लिखना पड़ेगा आपको। फिर है किराया, और किराया दो हज़ार और तीन हज़ार का भुगतान किया। किराया और ये वेतन होगा, चलो हम यहाँ वेतन लिख देते, किराया दो हज़ार और तीन हज़ार, वेतन तीन हज़ार रुपये का भुगतान किया। तो डेबिट क्या होगा? किराया और वेतन, और क्रेडिट क्या होगा? आप ये दोनों किस रूप में दे रहे हैं? सामने वाले को रोकड़ के रूप में दे रहे हो, इसलिए रोकड़ खाता क्या हो जाएगा? क्रेडिट हो जाएगा। ठीक है, चलिए अब हम इसको हल कर लेते हैं। जर्नल प्रविष्टि बनाएंगे हम। जर्नल का फॉर्मेट तो मालूम ही है आप लोगों को, लेकिन बार-बार हमें याद रखना है जर्नल में पांच कॉलम होते हैं। कितने कॉलम होते हैं? फाइव कॉलम होते हैं। पहला कॉलम डेट का होता है, दिनांक का होता है। दूसरा कॉलम पर्टिकुलर मतलब विवरण का होता है। तीसरा कॉलम एलएफ मतलब खाता पृष्ठ। चौथा कॉलम डेबिट अमाउंट और क्रेडिट अमाउंट। ठीक है, Journal entry.
Journal entries, date, particular, LF, debit और क्रेडिट। सबसे पहले 2018 हम ईयर लिखेंगे 2018, फिर जनवरी 10, जनवरी मंथ लिखेंगे और डेट लिखेंगे। व्यवसाय प्रारंभ किया है तो क्या क्या आ रहा है, cash account debit, plant account debit to capital account. रोकड़ कितनी लाया वो, दस हजार, दस हजार नहीं बीस हजार, सॉरी, रोकड़ बीस हजार और प्लांट पचास हजार, टोटल हो गया हमारा सत्तर हजार। ठीक है, यहाँ हम लिखेंगे बीइंग बिजनेस स्टार्टेड, व्यापार प्रारंभ किया। ठीक, व्यापार में क्या आया, रोकड़ आई और संपत्ति आई, दोनों किस रूप में आई, पूंजी के रूप में आई, इसलिए आने वाली वस्तु डेबिट और पूंजी दायित्व तो है, दायित्व में वृद्धि हो रही है, इसलिए पूंजी खाता क्या हो गया, क्रेडिट हो गया। पंद्रह तारीख को आर्यन से माल खरीदा, जनवरी बार बार नहीं लिखेंगे, डैश लगा देंगे और तारीख लिख देंगे पंद्रह। आर्यन से माल खरीदा तो क्रय खाता डेबिट हो जाएगा, मतलब purchase account, purchase account debit to cash और टू आर्यन। आपने नगद खरीदा दस हजार रुपये का और उधार खरीदा आपने बीस हजार रुपये का, टोटल हो गया तीस हजार रुपये। ठीक है, आपने माल खरीदा तो माल आया। माल खाते के पांच प्रकार हैं, क्रय खाता, विक्रय खाता, क्रय वापसी, विक्रय वापसी, स्टॉक। जब माल आता है तो डेबिट होता है और उसको हम क्या लिखेंगे, क्रय खाता लिखेंगे, क्रय खाता डेबिट हो गया। जा क्या रहा है, आपके पास से रोकड़ जा रहा है, इसलिए रोकड़ खाता क्रेडिट हो गया, और आपने उधार खरीदा इसलिए आर्यन क्रेडिट हो गया, दायित्व तो है वो। ठीक है, यहां पर लिखेंगे बीइंग गुड्स परचेज्ड, आपने माल खरीदा, ठीक। 20 तारीख को आपने राजेश को माल बेचा, ठीक है। अब यहाँ पर राजेश पाने वाला हो गया, एक तो उधार है तो ठीक है। हम क्रम से लिखते हैं। सबसे पहले आपने नगद बेचा, आप नगद बेचोगे तो आपको कैश मिलेगा, ठीक है, और उधार बेचोगे तो सामने वाले का आपको नाम याद रखना पड़ेगा। और क्या किया आपने, माल बेचा है तो सेल्स अकाउंट। नगद कितने का माल बेचा, दस हजार का, दस हजार रुपये व्यापार में आए और पंद्रह हजार रुपये का देनदार है, देनदार संपत्ति होता है इसलिए डेबिट हो गया। टोटल हो गया पच्चीस हजार रुपये, ठीक है। बीइंग गुड्स सोल्ड, आपने माल बेचा, ठीक है, नगद बेचा। भाई आप जब भी माल बेचोगे तो आपको पैसा मिलेगा, रोकड़ मिलेगी, तो आपने रोकड़ खाता डेबिट। तो ये दस हजार का नगद बेचा इसलिए दस हजार रुपये कैश मिल गए, और पंद्रह हजार का उधार बेचा तो सामने वाला देनदार हो गया, और देनदार होने से पाने वाला हो गया, वो राजेश पाने वाला हो गया, इसलिए डेबिट हो गया। और आपने विक्रय किया। मैं एक बार आपको बार बार बोल रहा हूं कि जब भी आप माल खरीदोगे तो क्रय खाता डेबिट, आप माल बेचोगे तो विक्रय खाता क्रेडिट। फिर है 25 तारीख को राजेश से नगद प्राप्त हुआ, 25 तारीख को राजेश से नगद प्राप्त हुआ। भाई नगद प्राप्त हो रहा है, इसका मतलब कैश अकाउंट डेबिट, लेकिन कितना प्राप्त हो रहा है राजेश से, आपको चौदह हजार पांच सौ रुपये मिल रहा है। आपने माल उसको कितने का बेचा था, आपने राजेश को माल बेचा था पंद्रह हजार का और आपको मिल रहा है चौदह पाँच सौ। भाई आप जब सेल्स लिखोगे, आप जब सेल्स लिखोगे, हमने यहाँ लिखा टू सेल्स अकाउंट, ठीक है, तो सेल्स में आपने लिखा पंद्रह हजार रुपये और आपको मिल रहा है चौदह पाँच सौ, तो डेबिट और क्रेडिट बराबर नहीं हो रहा ना। हमारा जो दोहरा लेखा प्रणाली का सिद्धांत है उसमें डेबिट और क्रेडिट दोनों पक्ष बराबर होते हैं। डेबिट यदि चौदह पाँच सौ हो रहा है तो क्रेडिट भी, आ, ये क्रेडिट पंद्रह हजार हो रहा है तो डेबिट भी पंद्रह हजार होना चाहिए। चौदह पाँच सौ हो रहा है, पाँच सौ रुपये कहाँ चले गए? इसका मतलब आपने उसको क्या दिया है, ये आपने डिस्काउंट दिया है। तो डिस्काउंट अकाउंट डेबिट, और कितना, पाँच सौ रुपये का आपने डिस्काउंट दिया, बराबर हो गया चौदह पाँच सौ और पाँच सौ पंद्रह हजार हो गया।
यहां आ जाएगा बीइंग कैश रिसीव्ड, नगद प्राप्त किया। क्लियर? चलिए अब हम और देख लेते हैं आगे कितनी एंट्री बची हमारी। हम्म, कुछ बची है, साइड में देख लेते हैं। डेट पर्टिकुलर एलएफ डेबिट और क्रेडिट। अगली तारीख कौन सी हमारी? अगली तारीख है 31 तारीख को 2018 जनवरी 31। मिथिला मशीनरी से आपने मशीनरी खरीदी। व्यापार में यदि संपत्ति आती है तो डेबिट, तो मशीनरी अकाउंट डेबिट। फिर इसको हम क्या बोलेंगे, टूल्स, है ना, औजार मतलब टूल्स, या उसको क्या बोलते हैं, इन्वेंटरीज भी बोलते हैं, inventories debit to Mithila, to Mithila machinery. Machine भी खरीदी, टूल्स भी खरीदे, और किससे खरीदे, मिथिला मशीनरी से खरीदे। कितने का, 20,000 और 2,000। 20,000 रुपए की मशीनरी आई और 2,000 रुपए के टूल्स खरीदे। टोटल आपने उधार खरीदा क्योंकि आपके पास से नगद कुछ भी नहीं गया। Being machinery and tools purchased.
मशीनरी एंड टूल्स खरीदे गए। अब 31 तारीख को और आपने क्या किया, 31 तारीख को आपने रेंट दिया, रेंट मतलब किराया आपने दिया, तो ये नाम मात्र के खाते की श्रेणी में आता है। व्यय और हानियों को डेबिट। जब भी आप किराया, वेतन, बीमा, फर्न, बिजली का बिल, ये जब भी आप देंगे तो इन्हें आपको डेबिट करना है, सैलरी अकाउंट डेबिट। और आप इनको किस रूप में दे रहे हैं, जब कुछ नहीं लिखा हो तो हम क्या मानेंगे, आपने कैश दिया। कितना दिया, 2000 और 3000, 2000 3000। टोटल आपके पास से कैश कितना चला गया, 5000 का कैश चला गया, ठीक है। Being rent and salary paid, आपने किराया और वेतन चुकाया, ठीक। अब हम एक लंबी लाइन खींचेंगे और इसका टोटल कर देंगे। चलिए मैं नीचे खींच देता हूँ, है ना। अब हम टोटल करेंगे और टोटल लिख देंगे। टोटल कितना आएगा देख लो, 20 और 50 70 और 30 एक लाख, एक लाख पच्चीस हजार, एक लाख पच्चीस और पंद्रह चालीस हजार, एक लाख बासठ हजार और एक लाख सड़सठ हजार। आपका जो ग्रैंड टोटल है, ग्रैंड टोटल एक लाख सड़सठ हजार और एक लाख सड़सठ हजार, इधर भी दिख रहा है। ग्रैंड टोटल हो गया हमारा एक लाख सड़सठ हजार और एक लाख सड़सठ हजार। या कुछ नहीं हो वहाँ ऐसी लाइन खींच, ठीक है। ये हो गया हमारा जर्नल एंट्री। इस प्रकार से हमें मिक्स एंट्री जिसको हम बोलते हैं, मिश्रित प्रविष्टियां, मिक्स Journal Entries. क्लियर है ये? उम्मीद है आपको समझ में आ गया होगा। और आप लोगों को यदि समझ में आ जाए तो अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर किया करो। भाई हम आपसे इतनी ही अपेक्षा रखते हैं कि वीडियो के लिंक आप उसको कॉपी कर लो।
और आप जितने भी दोस्तों के साथ जुड़े हुए हो उनको ज़रूर शेयर करें ताकि वो भी हमारा वीडियो देखे और यदि मान लो वो उसको कहीं भी पढ़ रहा हो, समझ में नहीं आ रहा होगा तो यहाँ से समझ सकता है। देखिए अब अगला प्रश्न है, सुरेश की पुस्तकों में जर्नल प्रविष्टि करना है तो सुरेश ने नगद रुपए से व्यापार आरंभ किया। यहाँ पर दो खाते प्रभावित हो रहे हैं। दो खाते कौन से प्रभावित हो रहे हैं? एक तो डेबिट और दूसरा क्रेडिट। ग्रीन ले लेते हैं, ठीक है। तो डेबिट कौन सा हो रहा है? कैश, और क्रेडिट कौन सा होगा? कैपिटल। रोकड़ आ रही है, रोकड़ खाता डेबिट पूंजी खाते से। नगद माल खरीदा, मैंने आप लोगों को एक ही बात बोली है कि जब भी माल खरीदा जाएगा परचेस अकाउंट डेबिट, और नगद खरीदा है तो रोकड़ जा रही है कैश अकाउंट क्रेडिट। नगद माल बेचा, जैसे ही माल बेचा आप सेल्स अकाउंट क्रेडिट कर दो, और नगद बेचा है तो आपके पास कैश आएगा। देखो ये दोनों एक दूसरे से अपोजिट चलता है। खरीदा है तो परचेस अकाउंट डेबिट, बेचा है तो सेल्स अकाउंट क्रेडिट। खरीदोगे तो रोकड़ जाएगी इसलिए क्रेडिट, और बेचोगे तो रोकड़ आएगी इसलिए डेबिट। सुधीर को माल बेचा, भाई अब यहाँ पर आपने सेल्स किया, नगद नहीं है, किसको बेचा? सुधीर को। सुधीर पाने वाला हो गया, भाई यहाँ नगद नहीं ना, सुधीर को बेचा, सुधीर पाने वाला इसलिए डेबिट। इसी प्रकार से विभूति को माल बेचा इसलिए सेल्स, और विभूति, विभूति पाने वाली हो गई। हीरालाल से माल खरीदा, आप जब भी खरीदो, उधार खरीदो चाहे नगद खरीदो, परचेस अकाउंट, और ये हीरालाल से आपने खरीदा, हीरालाल क्रेडिट। स्टेशनरी के लिए दिए, भाई जितने भी व्यय हैं वो व्यय आपको डेबिट करना है। पोस्टेज, स्टेशनरी, वेतन, किराया, ये सभी आप कैश के रूप में दे रहे हो, रोकड़ दे रहे हो, रोकड़ जा रही है। सुधीर ने दिए आपको, सुधीर ने दिए कैश, किसने दिए? सुधीर ने, क्योंकि आपने पहले उसको माल बेचा था, लेकिन पूरे नहीं दिए आपको। सौ रुपए का डिस्काउंट कितना है? आपने सुधीर को कितने का माल बेचा था? कहाँ गया सुधीर? ये बारह हजार का माल बेचा था, वो उसको आप ग्यारह सौ रुपये का डिस्काउंट भी दे रहे हो, इसलिए डिस्काउंट भी डेबिट होगा ग्यारह सौ रुपये। मजदूरी दी, वेजेस, जितने भी व्यय हैं वो आप डेबिट कर दो और कैश क्रेडिट कर दो। किशन चंद से कमीशन मिला, कमीशन मिला, कमीशन कैश के रूप में मिलेगा, मतलब कैश अकाउंट डेबिट हो जाएगा और कमीशन अकाउंट क्रेडिट हो जाएगा, क्योंकि कमीशन एक इनकम है, व्यय डेबिट होते हैं तो आय क्रेडिट होती है। प्रकाश प्रबंधक को वेतन दिया, मतलब सैलरी अकाउंट डेबिट और कैश अकाउंट क्रेडिट।
बस ये है हमारी जनरल प्रविष्टि। इस आधार पर हम जनरल प्रविष्टि करेंगे और इस क्वेश्चन को कंप्लीट करेंगे। चलिए बनाइए मेरे साथ में आप लोग भी Journal Entries. हम्म। पांच कॉलम होते हैं, दिनांक, विवरण, एलएफ, डेबिट और क्रेडिट। ठीक, अब हम इसको थोड़ा सा थिकनेस कम करें। Journal Entries, Journal Entries मतलब जर्नल प्रविष्टि। Date, particular, LF, debit amount and credit amount. दिनांक कैसे लिखते हैं हम? 2018 मार्च, फिर मंथ लिखते हैं हम फर्स्ट। उसने नगद से व्यापार प्रारंभ किया 1,20,000 से, इसलिए हम लिखेंगे cash account debit to capital account. 1,20,000 रुपए से व्यापार प्रारंभ किया, हम लिखेंगे बीइंग बिजनेस स्टार्टेड। ठीक है भाई, व्यापार प्रारंभ करने वाली प्रविष्टि तो बहुत आसान है। नंबर 2 पर है नगद माल खरीदा। जब भी माल खरीदा जाएगा तो परचेस अकाउंट डेबिट होगा और आपने नगद खरीदा तो कैश अकाउंट क्रेडिट हो जाएगा। कितने का खरीदा? 15,000 रुपये का आपने माल खरीदा, हमने लिख दिया बीइंग गुड्स परचेस्ड, सॉरी।
ठीक, नंबर थ्री पर है पाँच तारीख को नगद माल बेचा, पाँच तारीख लिखेंगे। आप जब नगद माल बेचेंगे तो रोकड़ आएगी, कैश अकाउंट डेबिट और टू सेल्स अकाउंट। कितने का माल बेचा आपने? तेरह हजार रुपये का माल बेचा, तेरह हजार रुपये डेबिट और तेरह हजार रुपये क्रेडिट, बीइंग गुड्स सोल्ड। भैया गोल्डन रूल हमें याद रखना है, जब भी हम माल खरीदेंगे तो डेबिट होगा क्रय खाता, माल बेचेंगे तो विक्रय खाता क्रेडिट होगा। पाँच के बाद सात तारीख में आ जाएंगे हम। सात तारीख को क्या हुआ, सुधीर को माल बेचा, विभूति को माल बेचा, दोनों को माल बेचा है तो और उधार बेचा है, इसलिए सुधीर डेबिट और Vibhuti debit to sales account. भाई हम मिक्स एंट्री कर सकते हैं ना, इसके पहले वाले क्वेश्चन में जैसे हमने मिक्स एंट्री करी थी ऐसे हम मिक्स एंट्री कर सकते हैं। बारह ग्यारह, बारह और ग्यारह टू सेल्स अकाउंट। टोटल माल आपने कितने का बेचा, तेईस हजार का माल बेचा, बीइंग गुड्स सोल्ड। ठीक, फिर दस तारीख को हीरालाल से माल खरीदा, तो दस तारीख को आप जब भी माल खरीदोगे तो क्रय खाता डेबिट करना है, और उधार खरीदा तो टू हीरालाल। कितने का माल खरीदा, पंद्रह हजार रुपये का माल खरीदा, इसलिए हम यहाँ लिख देंगे फिफ्टीन थाउजेंड, पंद्रह हजार। वही बात आ जाएगी बीइंग गुड्स परचेस्ड। ये समरी तो आप लिख सकते हो अपने मन से, समरी में कोई ऐसा रूल्स नहीं है कि आपको ऐसा लिखना है कि वैसा लिखना है। आपके मन से प्रश्न में जो लिखा है उसको एज it is भी लिख सकते हो, आप उसको सॉर्ट भी कर सकते हो। चलिए आगे है, पंद्रह तारीख को स्टेशनरी के लिए दिए, डाक टिकट के दिए, व्यय है, ठीक है, तो दोनों को हम इकट्ठा लिख सकते हैं। स्टेशनरी ये व्यय है, ठीक है, तो स्टेशनरी अकाउंट डेबिट और postage and ticket account debit, और ये दोनों आपने किस रूप में दिया, कैश के रूप में दिया, टू कैश अकाउंट। ग्यारह सौ और एक सौ पचास, ये हो गया बारह सौ पचास।
Being expenses paid, आपने व्ययों का भुगतान किया। ठीक है, अब आगे चलते हैं, इनको इधर ले आते हैं। Date, particular, LF, debit and credit. ठीक, date, particular, LF, debit and credit. ठीक है, अब अगला क्या है, अगला पॉइंट है हमारे सामने, सुधीर ने दिए दस नौ सौ और ग्यारह सौ का डिस्काउंट दिया उसको बीस तारीख को, तो दो हज़ार अठारह मार्च बीस। सुधीर यदि हमें देगा कैश अकाउंट देगा, और कितने पैसे दे रहा है, दस नौ सौ। भाई दस नौ सौ दे रहा है, इसका मतलब डिस्काउंट ग्यारह सौ रुपये का हो गया, क्योंकि हमने उसको माल कितने का बेचा था, हमने माल बारह हजार रुपये का बेचा था। आप देख लो यहाँ पर हमने सुधीर को बारह का माल बेचा था, बीइंग कैश रिसीव्ड। ठीक, फिर है आगे मजदूरी दी पच्चीस तारीख को ग्यारह सौ रुपये की, पच्चीस तारीख को wages account debit to cash account, ग्यारह सौ की मजदूरी दी, बीइंग वेजेस पेड। नेक्स्ट है किशन चंद से कमीशन मिला तीस तारीख को, Cash account debit to commission. अब यहाँ पर कई बच्चों से क्या गलती हो जाती है कि कमीशन किशन चंद से कमीशन मिला तो बच्चा क्या कर देता है, रोकड़ खाता डेबिट किशन चंद से ऐसा लिख देता है, क्योंकि किशन चंद देने वाला है। लेकिन यहाँ पर आप देखोगे तो तीन आपके सामने बातें आ रही है, एक तो कमीशन, दूसरा मिला मतलब कैश, और तीसरा किशन चंद। तो बच्चा, अधिकांश बच्चे क्या कर देते हैं, रोकड़ खाता डेबिट किशन चंद से, ये गलती हो जाती। भाई आपको कमीशन मिल रहा है, कमीशन एक इनकम है, आय क्रेडिट होती है, रोकड़ तो मिली रही, रोकड़ तो डेबिट हो जाएगी, लेकिन क्रेडिट में गलती हो जाती है। तो यहाँ पर आपको जब नगद व्यवहार हो रहा है तो क्या मिल रहा है, कमीशन मिल रहा है, इसलिए कमीशन क्या हो जाएगा, क्रेडिट। रोकड़ खाता डेबिट कमीशन से कितने का मिल रहा है आपको कमीशन, 1250 का, ठीक है। कमीशन रिसीव्ड, कमीशन रिसीव्ड, ठीक है। लास्ट एंट्री हमारी क्या है, प्रबंधक को वेतन दिया, यहां पर भी वही बात आ रही है, 31 तारीख को salary account, salary account debit हो जाएगा टू कैश अकाउंट। वेतन दिया ना ग्यारह हजार रुपये का, सैलरी पैड, लाइन खींचेंगे हम, लगे तो आप डबल लाइन खींच दो और टोटल कर दो, ठीक है। टोटल कितना हो जाएगा, इनको हम साइड में कर देते हैं क्वेश्चंस को। एक बीस, एक पैंतीस, आ, इसको अलग अलग जोड़ना पड़ेगा हमें। हम्म, बीस, दस, तीस, चालीस, पचास, साठ, सत्तर, अस्सी, सत्तर, अस्सी, नब्बे, एक लाख नब्बे हज़ार, ऐसा नहीं जुड़ेगा। तो इसको अब हम टोटल कर लेंगे, ठीक है। तो उसका टोटल किस प्रकार से होगा फटाफट हम कर लेते हैं। एक लाख बीस हज़ार प्लस पंद्रह हज़ार प्लस तेरह हज़ार प्लस तेईस हज़ार के बाद फिर पंद्रह हज़ार, फिर बारह सौ पचास, बारह सौ पचास, फिर बारह हज़ार, फिर ग्यारह सौ, फिर बारह पचास और ग्यारह हज़ार, दो लाख बारह हज़ार, दो लाख बारह हज़ार छः सौ, ये आ जाएगा ग्रैंड टोटल दो लाख बारह हज़ार छः सौ। ठीक है, तो ये हमारा यहाँ पर ये क्वेश्चन हमारा कंप्लीट हुआ। देखो टोटल डेबिट और क्रेडिट दोनों बराबर आना चाहिए, तो दो लाख बारह हज़ार छः सौ, दो लाख बारह हज़ार छः सौ दोनों पक्ष बराबर आ रहा है। इस प्रकार से हमें जर्नल प्रविष्टि करना है। व्यक्तिगत खाता, वास्तविक खाता, नाम मात्र का खाता, तीनों प्रकार की जो एंट्रियां हैं वो किस प्रकार से होती है वो यहाँ पर हम देख रहे हैं। ठीक है, तो आज ये दो क्वेश्चन हमने किए, दोनों क्वेश्चन की आप भरपूर प्रैक्टिस करिए। आप जितना सेल्फ प्रैक्टिस करेंगे उतना ही आपको ये समझ में आने वाली है चीज़ें। ठीक है, तो कंप्लीट करें आज की हमारी क्लास, फिर हम कल अगले क्वेश्चन के साथ फिर मिलेंगे। तब तक के लिए बाय बाय।